तो देखें बिहार के कुरुक्षेतर में ना सिर्फ बाहु बल्यों के एंट्री हो चुकी है बलकि सियासी समीकरणों के साथ ही कई नए प्रयोग भी हो रहे हैं मसलन 90 के दशक में लालू यादव ने MY समीकरण तयार किया भूरा बाल वाली जो पॉलिटिक्स है अप्रोच के जरिये सत्ता की सीड़ी तयार की लेकिन अब लालू के लाल ते जस्वी यादव A to Z पॉर्मूले पर आगे बढ़ रहे समीधान प्रारक्चन को सिर्फ चुनाओं में याद आता है कभी याद नहीं आता है जो लोग समीधान की बात करते हैं इस तरीके का पाखंड रश्ते हैं जो लोग क्या कर रहे हैं ये बाबा साब की मूर्ति माई के साथ साथ हम लोग बाप की भी पार्टी हैं बी से बहुजन ए से आपका हो गया अगड़ा दूसरा ए से हो गया आधी अबादी जो महिलाओं की है और पी से पूर यादि बी ए ए पी ये बाप तो अगर ये माई और बाप मिला ले तो A to Z हो जाता है कोई बसता नहीं आम तोड़ पर माना जाता है कि बिहार में आर जेदी की राजनीती माई फैक्टर यानि मुस्लिम और यादो वोट बैंक पर टिकी है नब्बे के दशक में लालू यादो के शासनकाल में एक नारा चला था भूरा बाल साफ करो यानि भूमिहार, राजपूत, ब्रामहन और लाला यानि कायस्त के खिला राजनीतिक धारा को हवा देने वाला पॉलिटकल अप्रोच, बीते वक्त में आर जेदी की राजनीती इसी के इर्दगर्द विस्तार लेती दिखी, लेकिन इस चुनाओ में तेजस्वी यादो ने आर जेदी की राजनीती का तैरा माई इन में से आठ उम्मीद्वार यादो समाद से हैं, वहीं मधुबनी से अली अश्रफ फातिमी और अररिया से शाहनवाज आलम को टिकट मिला है, तीन कुश्वाहा, एक बनिया और तीन उम्मीद्वार अतिपिछ्रा वर्ग से हैं, इसके अलावा स्सी वर्ग से वादेदी ह परदान मत्रे हमार सलातन धर्म के, राजपती सलातन धर्म के, तीनो सेना के अप्रिक सलातन धर्म के, सब मुक्वंत्री सलातन धर्म के, हप्रे परदेश के, हर गवर्नर सलातन धर्म के, फिर भी का अरे सलातनी खतरे में का, इसे ने भाई, अरे सब ठान रहे, ये लोग समा पिहार में तेजस्वी यादो का एक एक कदम नब्बे के दशक में लालु यादो के राज नितिक पन्नों को पलट रहा है क्योंकि तेजस्वी यादो की सियासी चान नब्बे के दशक में लालु यादो के सियासी दाव पेज से एक काफी मेल खाती है हालांके बतले हुए वक्त में तेजस्वी यादो का रास्ता और रर्मीती थोड़ी अलग है जिसके सूतरधार कहीं न कहीं लालू यादो ही माने जा रहे हैं इधर तेजस्वी यादो के आरक्षन वाले दाउं ने बिहार की राजनीती का पारा चड़ा दिया है पारजेडी ने ये गिनना शुरू कर दिया है कि सेना में कौन हिंदू है कौन मुसल्मान है यही इनका असली चहरा है मा भारती की रक्षा के लिए जो सीने पर गोली खाता है वो पहले भारती होता है और ये आरजेडी के लोग उसे हिंदू मुसल्मान की नजर से देखते आरक्षन पर तेजस्वी यादो के वयान के बाद तुष्टी करन पर टकराव बढ़ गया है जो सर्विधान में जो प्रावधान है बाबा साब अफ्रितकर ने जो आरक्षन दिया है आप उसके विरोध में बात कर रहे हैं बीजेपी के नेता कई बार मंच पे उनकी उमीदवार हो एंपी हो चाह बिहार में हो हमने तो विडियो भी डाला था जो गया में उनके लोग बोल रहे हैं कि सर्विधान को खताब कर देगी कौन बोल रहे हैं तो योग तो करीड है तो मांसित्ता क्या है यानि बिहार की 40 सीटों के नतीजे किसके पक्ष में रहेंगे किसके लिए संसद का रास्ता खोलेंगे आरक्षन, धर्म और जाती जैसे मुद्दे टै करेंगे जैसे ही घड़ी का काटा दो बहर ढाई पे आए बपीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए और ये हैं इनकी बहू पूरे दिन ओफिस की टेंशन हो जाए गौन जब ये करें अपना फेवरिट शो फ्री टाइम पे आउन इनकी तरह आप भी देगे अपना फेवरिट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव आप अपने स्मार्ट टीवी पर एबीपी नियूज आपको रखे आगे